कि हमारे अंदर जो आग है ना साथ दीजेगा कि हमारे अंदर जो आग है ना उससे पूरा शहर जलेगा कब रुआ जालिम बन जाएंगे तुम्हें पता भी नहीं चलेगा तो इसके बाद कुछ ऐसे है कि जब आओगे लोट कर रोते हुए जब आओगे लोट कर रोते हुए तो चुप भी नहीं करेंगे कि जब आओगे लोट कर रोते हुए तो चुप भी नहीं करेंगे बहा देंगे तुम्हारी यादों को पानी में रेत की तरह कि बहा देंगे तुम्हारी यादों को पानी में रेत की तरह उफ भी नहीं करेंगे फिर यह है कि किसी ने रुक्मणी से पूछा कि रुक्मणी तुम्हें सुकून क्यों नहीं? क्रिश्न सदा के लिए तुम्हारे हुए कि रुकमनी तुम्हें सुकून क्यो नहीं? कृष्ण सदा के लिए तुम्हारे हुए रुकमनी ने कहा कि मंदिर में तो उनके संग राधा है तो कृष्ण भला कैसे हमारे हुए? ये उसके लिए था कि किसी और की मतब जिसम प्यार करते हो तो किसी और की साथ शादी हो जाती है ना तो उससे रिलेटेड था इसके बाद ऐसे है कि चर्चे है महले में जरा हुसन का शोर है कि चर्चे है महले में जरा हुसन का शोर है हम भागे की शायद वो होंगे पर ये तो कोई और है इसके बाद ये कुछ ऐसे है कि पहले साल में महबबत हुई पहले साल में महबबत हुई दूसरे में बढ़ गई कि पहले साल में महबबत हुई दूसरे में बढ़ गई तीसरे में सिरे चड़ी चोथे में अकड़ गई कि पहले साल मुहबबत हुई, दूसरे में बढ़ गई, तीसरे में सिरे चड़ी, चोथे में अकड़ गई, पांचवां आया तो दरार साथ लेकर आया, वो हाथ में किसी और का हाथ लेकर आया फिर ऐसे है कि खुद को साज में उसे आवाज लिखता हूँ, उसकी पायल को अंत, बिंदी को आगाज लिखता हूँ उसे हफते का इतवार लिखता हूँ, कभी गुस्सा, कभी नखरे, कभी प्यार लिखता हूँ, कि कभी गुस्सा, कभी नखरे, कभी प्यार लिखता हूँ, वो पूछती है कितनी महबत है, कि वो पूछती है कितनी महबत है, कौन बताए अपनी गजल में उसे हर बार लिखत बहुत शुक्रिया तुम्हारे साथ चुप थे हम तुम्हारे साथ चुप थे तुम्हें खो कर बोलेंगे कि अब जब तुम चले गए हो ना तो अब हम बोलेंगे कि तुम्हारे साथ चुप थे तुम्हें खो कर बोलेंगे तुम्हारे साथ चुप थे तुम्हें खो कर बोलेंगे सुना है आस्मों से आवाज में दम आ जाता है हम शायरी रो कर बोलेंगे कोई गाना सुनते सुनते हम रो पड़ते हैं उस गाने में ऐसा क्या है कि कोई गाना सुनते सुनते हम रो पड़ते हैं उस गाने में ऐसा क्या है जो गुजारा था तेरे साथ उस जमाने में ऐसा क्या है कि कोई गाना सुनते सुनते हम रो पढ़ते हैं उस जमाने में ऐसा क्या है कि कोई गाना सुनते सुनते हम रो पढ़ते हैं उस गाने में ऐसा क्या है जो गुजारा था तेरे साथ उस जमाने में ऐसा क्या है इश्क तो छुप छुप के कर लिया चलो कोई बात नहीं अगर तुम बेवफा नहीं हो तो ये जुदाई की कहानी सुनाने में ऐसा क्या है इसके साथ तो हम अंत करेंगे की एलान था कि अपनी मोब्बत से ही शादी मनाएंगे हमें क्या जानने से लगा अब क्या जिन्दगी है हमें क्या मालूम था हम अकेले आजादी मनाएंगे एक आखरी कि सुनो तुम अजीज हो सुनो तुम अजीज हो तुम खास हो तुम अजीज हो तुम खास हो दूर भले ही सही पर तुम धड़कन के पास हो कि तुम अजीज हो तुम खास हो तुम भले ही सही पर धड़कन के पास हो पढ़ लू तुम्हें मैं किताब की तरह तुम भुगोल भी तुम ही मेरा इतिहास बहुत बहुत शुक्रिया झाल